दोस्तों अगर आप source बनाते तो आपके लिए बड़ी खुसोने वाली बात है क्योंकि YouTube ने source channel monetization start कर दिया है अब आप source को भी monetize करा सकते हो और ads के थूर पैसा कमा सकते हो इसके लिए आपको क्या करना होगा कि YouTube आपके पास आपके YouTube studio में एक term बेजेगा जिसे आपको accept करना होगा चाहिए आपका channel monetize हो या फिर नहीं हो या फिर आपके चैनल पर 100 सब्सक्राइबर हो या फिर 1 million सब्सक्राइबर हो यह term सभी को follow करना है और आप सभी को इसको accept करना है आगे मैं आपको बताऊंगो कि इस term को कैसे accept करना है और हाँ बहुत से भाई हैं जिनके पास अभी तक यह term आया नहीं है तो इसे कैसे लाया जाए यह भी मैं आपको इस video में आगे बताऊंगा इसके लिए आपको क्या करना हुआ इसके लिए आपको वीडियो को end पहुच करना हुआ क्योंकि अगर आपने इसमें गल्ती कर दी तो आपकी पूरी मैनत पर पानी फिर जाएगा अगर आप चैनल पर नहीं हो तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राब कर दीजें विदाओ वेस्टिंग योर टाम लेट गेट स्टार्ट दोसों सौर्स चैनल मॉनेटाइजिशन के लिए क्या टाम पॉलिसी है यह तो आपको पता होगा लेकिन जिनको नहीं पता में उ और एड्स के थ्रूप पैसा कमा सकते हो अब आपको टर्म कैसे सब्सक्राइब करना है चलिए से मैं आपको फोन की स्कीन पर बताता हूं यूटूब इस्टूडियो ओपन करने के बाद आपको अर्ड वाले ओप्सन पर किलिक करना है तर इसके बाद आपको देखने को मिले इसके बाद आपको step 1 complete हो जाता है अब आपको second step review पर click करना है और आपको नीचे की side scroll करकर जाना है और यहाँ पर click करना है इसके बाद आपको accept कर देना है इसके बाद आपको step 2 बी complete हो जाता है अब आप देख सकते हैं कि कुछ इस प्रकार से लिखा हुआ आता है start earning from short feed ads इसका मतलब है कि आप आप short feed से पैसा कमा पाओगे देन इसके बाद आपको go turn on पर click करना है उसके बाद turn on पर click करना है देन आपको नीचे की side slide करना है और उसके बाद आपको accept कर लेना है चलिए अब आगे चलते हैं अब आप देख सकते हैं कि supers लिखा हुआ है जिसके नीचे get start लिखा है आप आपको get start पर click करना है और उसके इसके बाद आपको term on पर click करना है इसके बाद आपको नीचे scroll करके आ जाना है और उसके बाद आपको तीन option देखने को मिलते हैं जिसमें पहला है आपको full name enter करना है second में आपको अपना email address enter करना है और third में आपको company name address करना है then इसके बाद आपका पूरा term accept कर दीजिए और उसके बाद आपका पूरा complete हो जाता है यह term इसके बाद आपको कुछ नहीं करना आपका term accept हो चुका है बस दोस्तो आज की वीडियो में इतना ही YouTube से related किसी भी topics के बारे में जानना चाहते हैं तो comment section में ज़रू बताएं और एक लाइक चलूर करके जाएं